नमस्कर दोस्तों, आज हम कुछ बाचित करने के लिए फिर आपके पास आए हैं, आज हम चर्चा करेंगे सफलता क्या है, सफलता कैसे पाई जाती हैं, हम अक्सर लोगों से सुनते हैं, कि वो फलावैक्ती सफल हो गया, हमारे लिए हम कोई आउसर नहीं मिला, हमारी अब ब्रिंगिंग ठीक नहीं हुई थी, हमें माहौल ठीक नहीं मिला, लेकिन वहीं आप दूसरी तरफ जब देखते हैं, कई ऐसे लोग सफल होते हैं, जिनके साथ भी परिस्तीतियां वही होती है, उनकी अब ब्रिंगिंग भी ठीक नहीं होती है, उन्हें भी माहौल ठीक नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी वो सफल हो जाते हैं, और अपनी लकीर कि शफलता मिलती नहीं, सफलता पाई जाती है, सफलता प्राप्त की जाती है. और उसके लिए कठिन परिस्रम, नियमित समय देना पड़ता है. कहा जाता है ना, कि शानती के समय में, आप जितना पसीना बहाएंगे, युद्ध के समय में उतना कम खून आपको बहाना पड़ेगा और आप युद्धे जीतते हैं तो जरूरत ये है कि आप अपने समय का प्रबंधन ठीक से करें अपने लक्ष को निरधारित करें और उस लक्ष की ओर सनेई सनेई आगे बढ़ते रहे वो कहावत है ना सनेई पंथा, सनेई कंथा, सनेई परवत लंगनम सनेई विद्धम, सनेई विद्या, ये तानी सनेई सनेई हर्थात जो हमारे यहाँ पुराने में कहते थे कि घर में मा जो होती थी, दादी होती थी, नानी होती थी वो पुराने कपड़ों का सुजनी कह लीजिए, हम लोग लेवा कह लीजिए, गेनरा कह लीजिए वो खाली समय में जब मिलता था तो थोड़ा सिल लेती थी और दो-चार महीने में वो हमारा कपड़ा तयार हो जाता था जो कोई भी आता था तो उसको हम बिचा देते थे, पलंग पर डाल देते थे, बाहर बैठना है वहाँ हम डाल देते थे उसको हम लोग कहते थे कंथा, सनही कंथा, सनही पंथा बड़े परवत की पहाड की चोटी पर भी अगर आपको चढ़ना है तो धीरे धीरे ही चढ़ा जाता है अचानक कुछ नहीं होता है सनही पंथा, सनही कंथा, सनही कंथा, सनही पंथा, सनही परवतलंगनम सनही वित्तम, सनही विद्या धन भी अचानक नहीं आता है जो छोटी-छोटी अपनी वित्तिय योजनाओं को चलाते रहते हैं उनके पास ही धन रहता है हम लोग बच्चे थे या आज भी बच्चों को घर में संस्कार दिया जाता है कि अपने पैसे को गुलत में रखो कोई बड़ी राशी नहीं होती है एक-दो रुप्य की होती है लेकिन हमें अभ्यास, आदत दिलाने के लिए हमारे घर के लोग ये हमें सीख देते हैं कि धन का बच्चत करना चाहिए धन का अपवयाय नहीं करना चाहिए जरूरतों को कम करो जितनी जरूरते हैं उसी के लिए तुम्हारे पास संसादना है बाकी पैसा जमा करो कभी विशेश परिस्तिती में काम आएगी तो वित्त भी धीरे-धीरे ही आता है अब जितनी बड़ी सफलता जो बड़े वरेन वफेट हो जो आज विश्व के सबसे बड़े धनी आदवी है या फिर मुक्य संबानी को आप मानने मुक्य संबानी से भी बड़ा जिनका नाम सब लोग सरधार से लेते हैं अरतन टाटा है हमारे बिरला है हमारे इन लोग के पास एक दिन में पैसे नहीं आये है धीरे अध्यवसाय करते हुए लगातार कोशिश करने के बाद इन के पास पैसे आये है और विद्या भी अचानक नहीं आती है हमारे गुरुजन बताते रहे है कि जब भी मौका मिले एक किताब खरीदो और उसको जमा करो उसको पढ़ो वो धीरे धीरे अपनी हमारा ग्यान कोशल बढ़ता जाता है थोरो कोई मुर्ख नहीं था जो कहा करता था यह पुरानी कोट पहनो और नई किताबें खरीदो तो ग्यान धीरे धीरे मिलता है हम समुद्र किनारे खड़े हैं थोड़ा उतरते हैं ग्यान के सागर में जितना हम समुद्र में उतरते हैं बस समझ लीजिए हमने उतना ही ग्यान प्राप्त किया समुद्र जैसे अथा है ग्यान का सागर भी अथा है हमें उसमें डूब करके मोतियों को निकालना है अथा हमोती पड़े हुए हैं, आप जितना डुबकी लगाएंगे, उतनी मूती आपको प्राप्त होंगे, तो सफलता आपको धीरे-धीरे की प्राप्त होती हैं, लेकिन उसके लिए लागातार प्रियास करना पड़ता है, कई लोगों को देखेंगे, एक जनरेशन से हुनके दे, रोम का निर्माना एक दिन में नहीं हुआ था, वर्सों लग जाते हैं उनाने में, हमें भी वर्सों की तैयारी करनी चाहिए, लागातार कोशिश करनी चाहिए, और तब ही हम सफल होंगे, सफल होने का मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ एक सरकारी नौकरी प्राप्त करने सफल होने का मतलब यह नहीं के आपके पास कुछ पैसे हो जाए, सफल होने का मतलब यह है कि आप वक्त के इतिहास में कितना अमिट छाप छोड़ कर जाते हैं。 हम लोग कहते हैं न, गर्थ हो जाते हैं रास्ते के धूल में, जो मंजिल पर पहुँचकर रुख जाते हैं, छू लेते हैं आफताब को वो, जिनकी नजर आसमान पे होती है, हम आफताब को छूने की कोशिश करें, हम सूरज को छूने की कोशिश करें, हम आकास के पार जाने क कोसिस करें, समुद्र की गहराईयों से मोती को चुनने का प्रयास करें, बहुत समय है हमारे पास, एक-एक करके हम माईल स्टोन को प्राप्त करते चले, प्रार करते चले, लंबी दूरी हमें तै करनी है, हम सब सफल हों, यसस्वी हों, इनी सुब कामना के साथ, आप सब को मेर प्यार भाड़ा, नमस्कार